हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि UTTARAKHAND JUDICARY से रिलेटेड दोस्तों ये वीडियो होगा। दोस्तों आप सभी लोगों को पता है UTTARAKHAND JUDICARY में जीएस का भी पोर्शन होता है और उसी जीएस के पोर्शन से दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए यूएनओ का टॉपिक लेकर के आप लोगों के सामने आए हैं, जो जिसको कहा जाता है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों इस टॉपिक से आपके एग्जामिनेशन में जो पेपर फर्स्ट आपका होता है, मीन्स कि जो जनरल नॉलेज का पेपर होता है, उसमें इसमें 9 से 10 क्वेश्चन या 12 क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में यूएनओ के पार्ट से दोस्तों आपको देखने के लिए मिलता है। तो दोस्तों उसी को ध्यान में रखते हुए आज आप लोगों के लिए मैं यहाँ पे फुल लेक्चर लेकर के आया हूँ जो कि यूएनओ से रिलेटेड है। इसमें यूएनओ के सारे अंगों के बारे में बताएंगे, ये भी बताएंगे यूएनओ में कितनी भाषाएँ हैं और ये भी बताएंगे यूएनओ में किस किस के पास वीटो पावर है और इसके कौन कौन से प्रमुख अंग हैं, उनका हेडक्वार्टर कहाँ कहाँ पे सिचुएटेड है। जो भी इससे रिलेटेड साथियों इन्फॉर्मेशन होगा वो सारा इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों आप लोगों ने थंबनेल देख लिया है कि हाँ ये संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में है और ये यूएनओ के बारे में। तो दोस्तों मैं बिना देर किए इस इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों ये आप जो देख रहे हैं ये एक फ्लैग है। ये किसका फ्लैग है साथियों? ये फ्लैग है यूएनओ का, मीन्स कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का ये फ्लैग है। और साथियों ये जो आप टहनियाँ देख रहे हैं, ये जो दोनों प्रकार से टहनियाँ लगी हैं, ये हैं, ये एक खास ऑलिव की टहनियाँ होती हैं। मीन्स कि ऑलिव का एक पेड़ होता है, उसी ऑलिव के पेड़ का ये पत्तियां नहीं है, ये टहनियाँ हैं जो इधर से लगा है और इधर से लगा है, इसको टहनी कहते हैं। जैसे कि पेड़ हम देखते हैं, हम किसी भी ट्री को देखते हैं तो उस ट्री में क्या लगी होती हैं, जो उसमें टहनियाँ लगी होती हैं, जो उसमें शाखाएँ लगी होती हैं, वही ये शाखाएं, ये इधर से भी शाखाएं लगा है और इधर से भी शाखाएं लगा है। और आपको एक विशेष चीज़ यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा कि ये ऊपर से खुला है। मीन्स कि कहने का तात्पर्य ये है कि यूएनओ का ये इस तरह से झंडा फाइनलाइज किया गया है कि जो भी यूएनओ में विश्वास रखता है, जो भी राष्ट्र, जो भी देश यूएनओ मीन्स कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर विश्वास रखता है, वो अपना क्या कर सकता है, अपनी सदस्यता यूएनओ में प्राप्त कर सकता है। ये ऊपर खुले रहने का मतलब क्या है, रास्ता खुला है, आप लोग आ सकते हैं, यूएनओ में आप लोग शामिल हो सकते हैं। इसीलिए इसका दरवाज़ा क्या है, मीन्स कि नीचे से भी टहनियाँ लगी हैं, इधर से भी टहनियाँ लगी हैं, ऊपर से ये मार्ग खुला है, मीन्स कि आप आ सकते हैं, इसमें प्रवेश पा सकते हैं। दोस्तों ये झंडा हमारे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमें इसमें जानना पड़ता है। देखिए ये पूरा जो है हमारा समुद्र का मानचित्र लिया गया, मीन्स कि समुद्र का फोटो लिया गया है, क्योंकि समुद्र जो है हमारा पूरा नीला नीला समुद्र है और ये पूरे विश्व का मानचित्र इसमें बनाया गया है। ये गोला बनाया गया है, गोला बनाया गया, गोला बना करके इस तरह से इस तरह से प्लस किया गया है। ये सारा चीज़ ये झंडा के बारे में बताया जा रहा है। तो ये झंडा से भी कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है और आपको यहाँ पे ध्यान रखना होगा। तो जो झंडा से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन था वो इंफॉर्मेशन मैंने आपको शेयर कर दिया। अब हम बात करेंगे यूएनओ को। यूएनओ का मतलब होता है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। अगर टोटल देश सदस्य देशों की बात करें साथियों तो इसमें टोटल 193 सदस्य देश हैं।
किसमें? अगर यूएनओ की हम बात करें तो सबसे बड़ा संगठन है, वर्ल्ड लेवल पे ये काम करता है। इसके अंतर्गत बहुत चीज़ें शामिल होती हैं और उन सारी चीज़ों के बारे में मैं डिटेल एनालिसिस आपको इसी वीडियो में करने वाला हूं। बस थोड़ा देर आप इंतजार कर लीजिए, आपका जितना भी डाउट होगा उन सभी डाउट को हम इसी वीडियो के माध्यम से क्लियर करते हुए चलेंगे। देखिए साथियों, जब आप इसको पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको ये पढ़ने के लिए मिलता है, ये यूएनओ जो है, ये यूएनओ का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से, किस तरह से यूएनओ का कॉन्सेप्ट हमारे समाज में आया, हम हम यूएनओ के कैसे पार्ट बन गए, ये सारी चीज़ों को जानना आपके लिए महत्वपूर्ण होता है। मैं अपने प्रीवियस लेक्चर में जो मैं एमसीक्यू सेशन लेकर के आता हूँ UTTARAKHAND JUDICARY का, उस UTTARAKHAND JUDICARY के मैं एमसीक्यू सेशन में आपको ऑलरेडी बताते चलता हूँ कि हाँ इसमें कितने अंग हैं, तो इसमें कितने परमानेंट अंग हैं, तो आईसीजे क्या होता है, तो आईसीजे का हेडक्वार्टर क्या कहाँ पे है, आईसीजे में भारत से कितने लोग हैं गए हैं, मीन्स की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गए हैं एज अ जजेस, एज अ मेंबर। ये सारी चीज़ों को आज हम यहाँ पे डिटेल एनालिसिस करने का हमें मौका मिला है और आज हम डिटेल एनालिसिस करेंगे। साथियों, आप सभी लोगों को पता है हमारे देश में मीन्स कि हमारे संसार में दो वर्ल्ड वार हुए थे, अभी तक दो वर्ल्ड वार हुए हैं। तीसरा वर्ल्ड वार नाम सुन के ही सभी लोग कांप जाएंगे, क्योंकि तीसरा वर्ल्ड वार इसलिए नहीं हो सकता और इसलिए तीसरे वर्ल्ड वार के लिए स्थिति नहीं बन रही है क्योंकि सबके पास इस समय एटॉमिक एनर्जी है और एटॉमिक एनर्जी होने के कारण सब इतने पावरफुल हो गए हैं। हम भारत के लोग हैं और हम भारत एक शांति प्रिय राष्ट्र है। आप लोग सभी लोगों को पता है कि भारत जो है हमारा शांति प्रिय राष्ट्र है, लेकिन भारत के पास भी क्या है, अपना एटॉमिक एनर्जी है और एटॉमिक एनर्जी इस लेवल का है भारत के पास कि ये भी किसी देश को क्या कर सकता है, समाप्त कर सकता है। तो आप सभी लोगों को पता है सभी देशों के पास इस समय एटॉमिक एनर्जी से सभी के सभी राष्ट्र लैस हो गए हैं। अगर तीसरा वर्ल्ड वार होता है तो तीसरे वर्ल्ड वार में पूरी पृथ्वी ही को क्या कर दिया जा सकता है, नष्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों, जब मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ आपको कि आज तक हमारे संसार में दो वर्ल्ड वार हुए हैं, एक वर्ल्ड वार फर्स्ट के नाम से जाना जाता है और एक जो वर्ल्ड वार जाना जाता है वर्ल्ड वार सेकंड के नाम से जाना जाता है। साथियों, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि जब यूएनओ का टॉपिक आपसे डील किया जाता है तो उस समय पूछ भी लिया जाता है कभी कभी एज अ जीएस के पर्पज से भी कि हाँ यूएनओ मीन्स की जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था वो कब से कब हुआ था और जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था कब से कब हुआ था, और जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था उसके बाद जो हमारा मोशन में आया, क्या आया, हमारा अस्तित्व में आया, यूएनओ तब अस्तित्व में आया, किस प्रकार से अस्तित्व में आया था। तो साथियों, यहाँ पे 1914 से लेकर के 1918 के बीच में हमारा फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था। साथियों, जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो उसके बाद से क्या किया गया था, लीग ऑफ नेशन का निर्माण किया गया था। इसलिए ये लीग ऑफ नेशन का निर्माण किया गया था कि अगर हम लीग ऑफ नेशन का निर्माण कर लेते हैं, अगर डेवलपमेंट हम लोग कर लेते हैं लीग ऑफ नेशन का, तो उससे क्या होगा, उससे आगे वर्ल्ड वार नहीं होगा। लेकिन ये जो हमारा 1914 से 19 के बीच में जो वर्ल्ड वार फर्स्ट हुआ था और जो लीग ऑफ नेशन इस युद्ध के बाद तैयार किया गया था, ये लीग ऑफ नेशन कहीं ना कहीं क्या कर गया, फेल कर गया। साथियों, जब कहीं ना कहीं ये फेल कर गया तो उसी की तो then है, ये फेल ना करता तो ये वर्ल्ड वार सेकंड आया ही ना होता। आप सभी लोग ऑब्जर्व करिए, अगर वर्ल्ड वार फर्स्ट, अगर लीग ऑफ नेशन अगर अच्छा काम किया होता वर्ल्ड वार फर्स्ट के बाद, तो वर्ल्ड वार सेकंड होने की नौबत ही नहीं आई होती।
तो जब वर्ल्ड वार फर्स्ट यहाँ पे league of nation work properly नहीं कर पाया तो क्या किया गया, नया हमारा वर्ल्ड वार स्टार्ट हो गया। और वर्ल्ड वार कब से ये चला था, ये उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर मीन्स की 1939 से लेकर के ये 1945 तक ये क्या होता रहा, ये वर्ल्ड वार चलता रहा। जब वर्ल्ड वार सेकेंड जब समाप्ति के कगार पे आया, मीन्स की उसका अंत होने वाला था, तो जब अंत हो गया मीन्स की समाप्त हो गया, वर्ल्ड वार सेकेंड जो हो गया समाप्त हो गया, उसके बाद से क्या बना, उसके बाद से एक नेशन का निर्माण किया गया, मीन्स कि एक संगठन का, एक बहुत बड़े संगठन का निर्माण किया गया। और इस संगठन का क्या नाम दिया गया, यूएनओ, जिसको हम लोग आज यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानते हैं। और ये हमारे एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। तो दोस्तों ये थी इसकी भूमिका कि किस प्रकार से यूएनओ हमारे समाज में, हमारे राष्ट्र में, मीन्स कि हमारे वर्ल्ड में अस्तित्व में आया, क्या क्या कारण था यूएनओ के आने का। तो पहला कारण क्या था, पहला कारण वर्ल्ड मीन्स की फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था 1914 से लेकर के 1918 तक, उसमें लीग ऑफ नेशन का निर्माण किया गया। लेकिन जो लीग ऑफ नेशन था प्रॉपरली वो वर्क नहीं कर पाया, और प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाया इसी का कारण है कि सेकेंड वर्ल्ड वार हमारे समाज में हुआ। और सेकेंड वर्ल्ड वार के समाप्त होने के बाद 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वार समाप्त हो गया तो अब इसलिए यूएनओ का गठन किया गया कि कोई नेक्स्ट हमारा थर्ड वर्ल्ड वार न क्रिएट हो सके, इसीलिए क्या किया गया, सेकेंड वर्ल्ड वार के समाप्ति के बाद यूएनओ का स्थापना किया गया। दोस्तों जब ये यूएनओ बना था तो ये कब बना था, कैसे बना था, कितने सदस्य थे इनिशियल स्टेज में, इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पे डिटेल में एनालिसिस करेंगे। साथियों आप सभी को पता होगा कि जो यूएनओ की बात होती है तो ये 25 अप्रैल मीन्स की यहाँ पे जो अप्रैल 1945 की बात करते हैं, अप्रैल 1945 की बात करते हैं, अमेरिका में आप सभी को पता होगा अमेरिका में 50 देशों को, देशों की एक बैठक होती है। मीन्स कि जो अमेरिका नामक शहर है उस शहर में 50 देशों के लोगों के द्वारा बैठा गया, मीन्स कि 50 लोग के द्वारा एक जगह पे बैठा गया और वहाँ पे बैठकर क्या किया गया, वहाँ पे बैठ करके एक चार्ट प्रिपेयर किया गया। क्या किया गया, एक चार्टर का प्रिपेयर किया गया। जब हम लोग चार्टर एक्ट पढ़ते हैं दोस्तों, हमारे एग्जामिनेशन में चार्टर एक्ट से क्वेश्चन बड़ा कम आता है, इसीलिए मैं चार्टर एक्ट आपके लिए नहीं लेकर के आता हूं। अगर चार्टर से भी क्वेश्चन आता तो साथियों ऑब्वियस सी बात है मैं चार्टर से भी रिलेटेड आपके लिए क्वेश्चन लेकर के आता और उसको भी मैं यहाँ पे इस तरह से हैंड रिटन नोट्स में अपने समझाने का पूरा प्रयास करता। लेकिन जहाँ तक मैंने previous year paper analysis किया है वहाँ पे चार्टर से क्वेश्चन एक आध ठो क्वेश्चन कहीं कहीं गलती से पूछ दिया है और वो वो पूछा नहीं है। जो हमारा क्वेश्चन पूछा जा रहा है ज़्यादातर वो यूएनओ से पूछा जा रहा है, यूएनओ को अंग से पूछा जा रहा है, यूएनओ में कितने सदस्य देश हैं इससे पूछा जा रहा है, किसका हेडक्वार्टर कहाँ पे सिचुएटेड है इससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, और किसके पास वीटो पावर लगाने की शक्ति है। मीन्स कि इन्हीं सारी चीज़ों से क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में मीन्स कि UTTARAKHAND JUDICARY में पूछा जा रहा है, तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू के रिगार्डिंग हम यहाँ पे सारी चीज़ों को लेकर के आए हैं।
देखिए, जब वहाँ पे 50 देशों की बैठक हुई थी, कहाँ पे दोस्त साथियों, जब अमेरिका में 50 देशों की बैठक हुई तो उस बैठक में उन्होंने क्या किया, सेकेंड वर्ल्ड वार जैसे ही खत्म हुआ उन्होंने बैठक किया। अब बैठक में क्या किया, उनके द्वारा क्या किया गया, एक चार्ट का प्रिपेयर किया गया, मीन्स कि एक चार्टर प्रिपेयर किया गया। और वो चार्टर कब प्रिपेयर किया गया, तो वो 26 जून 1945 को साथियों ये चार्टर को प्रिपेयर किया गया। कब चार्टर को प्रिपेयर किया गया, तो 26 जून 1945 को यूएनओ का चार्टर प्रिपेयर किया गया। कहाँ पे प्रिपेयर किया गया, तो ये प्रिपेयर किया गया अमेरिका में। अमेरिका में इनिशियल में इसमें कितने दोस्तों सदस्य देश थे, तो इसमें इनिशियल में 50 सदस्य देश थे। कभी कभार आपसे एमसीक्यू में पूछ देगा कि इनिशियल में इसमें कितने देश थे, जब ये चार्टर को प्रिपेयर किया जा रहा था अमेरिका में बैठ के, तो उसमें कितना सदस्य देश थे, तो उसमें दोस्तों 50 सदस्य देश थे। और उसी के जस्ट कुछ ही समय बाद एक देश और उसमें ऐड हो गया जिसको हम लोग पोलैंड के नाम से जानते हैं। तो टोटल उस समय कभी अगर इक्यावन ऑप्शन दिया होगा, 50 नहीं दिया होगा, तो आप इक्यावन मार्क करके आएंगे अपने एग्जामिनेशन में, अपने प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में। अगर इक्यावन नहीं दिया है, अगर 50 दिया है ऑप्शन में, तो आप 50 ही वहाँ पे मार्क करके आएंगे। तो दोनों कंडीशन, दोनों सर्कमस्टांसेस मैंने आपको यहाँ पे डील करके बता दिया कि जो आएगा, जो फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस होंगे, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे अपने आंसर को मार्क करना है। तो आपने ये देख लिया। अब दोस्तों उसी की देन है कि 24 अक्टूबर से हम लोग क्या मनाते हैं, हम लोगों ने अपना कामकाज स्टार्ट कर दिया। 24 अक्टूबर से ही, मीन्स कि 24 अक्टूबर को ही हम लोग अपना यूएनओ डे भी सेलिब्रेट करते हैं, और उसी 24 अक्टूबर से ही हम लोगों ने अपना कामकाज क्या कर दिया, स्टार्ट कर दिया। आप डेट याद रखिएगा, 26 जून 1945 को इस पर बैठ करके अमेरिका में इक्यावन देशों के द्वारा इस पर चार्ट प्रिपेयर्ड किया गया। चार्ट प्रिपेयर करने के बाद 24 अक्टूबर 1945 में यूएनओ पे काम करना स्टार्ट कर दिया गया। और आप सभी को पता होगा कि 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ डे के रूप में भी मनाया जाता है। तो इतनी बातें आपको मैं उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। अब आगे देखिए साथियों, अब आगे क्या कह रहा है, आगे ये कह रहा है कि यूएनओ का हेडक्वार्टर कहाँ बनाया गया। भाई सारी बातें हो गई, यूएनओ बन गया, यूएनओ अस्तित्व में आ गया, ये 24 अक्टूबर को मीन्स कि ये काम काज स्टार्ट कर दिया गया, लेकिन जो यूएनओ बना इसका हेडक्वार्टर कहीं बना होगा। जाहिर सी बात है अगर अमेरिका में बैठा गया था 50 देशों के द्वारा तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ बना होगा, इसका जो हेडक्वार्टर भी बना होगा ये न्यूयॉर्क शहर के, अमेरिका नामक न्यूयॉर्क शहर में इसका क्या किया गया, यूएनओ का हेडक्वार्टर बनाया गया। और दोस्तों जब ये यूएनओ की बात हम करते हैं, जब यूएनओ के हेडक्वार्टर की बात करते हैं, यूएनओ में छः भाषाओं में काम होता है। आपको, आपसे क्वेश्चन यही पूछा जाएगा जो आपके प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ये बताइए यूएनओ का आपने बता दिया कि हाँ इसमें 50 देशों के द्वारा इनिशियल स्टेज में काम किया गया, 24 अक्टूबर को यूएनओ अपना काम करना स्टार्ट कर दिया, इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को पता हो गया कि अमेरिका के न्यूयॉर्क नामक शहर में स्थित है। अब इसमें यह बता दीजिए कि इसमें किस भाषा में काम होता है। साहब हमको ये आप बता तो दीजिए कि किस भाषा में काम होता है। तो यहाँ पे आप समझ लीजिए यहाँ पे छः लैंग्वेजेस में काम होता है, लेकिन यहाँ पे जो छह लैंग्वेजेस में काम होता है वो ये छह लैंग्वेजेस हैं, उन छह लैंग्वेजेस को मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। देखिए यूएनओ में छह भाषाओं में काम होता है, जैसे कि अरबिक, ए का मतलब होता है, देखिए मैंने शॉर्टकट सबका लिख दिया है, ए से अरबिक होता है, अरबिक भाषा है, ठीक। एफ सी से चाइनीज़ भाषा है, ठीक, ई से इंग्लिश भाषा है, एफ से फ्रांस लैंग्वेज है, आर से रसिया लैंग्वेज है और यस से स्पेनिश लैंग्वेज है। दोस्तों आपका हिंदी इसमें शामिल नहीं है क्योंकि ये वर्ल्ड लेवल की बात हो रही है, ये एक राष्ट्र की बात नहीं हो रही है कि भारत में है तो भारत में ही तमाम प्रकार की समस्याएं हैं कि वहाँ पे इंग्लिश चलता है, वहाँ पे हिंदी नहीं चलता है, तो ये तो वर्ल्ड लेवल की बात करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे छः लैंग्वेजेस की बात की जा रही है और छः लैंग्वेजेस में कौन-कौन है आपको मैं एक बार फिर रिकॉल कर देता हूँ। A C E F R S means कि ए, ए है, बी यहाँ पे गायब है, मीन्स कि बी लेटर का जो लैंग्वेज है वो गायब है। तो आपको ए सी आपको लर्न ये हो गया, बी गायब है, बी के बाद क्या आता है सी, डी यहाँ पे गायब है, ई मीन्स कि यहाँ पे क्या है सी के बाद डी गायब है और ई है, डी यहाँ पे गायब है और सी ई यहाँ पे एक लैंग्वेज है। उसके बाद से एफ और आर यहाँ पे है और उसके बाद से आर और एस यहाँ पे है। तो आप इस जिस प्रकार से आपके पास अपॉर्चुनिटी हो, जिस प्रकार से आप इसको लर्न कर सकते हैं, लर्न कर लीजिएगा। और ये बात जरूर याद रखिएगा कि वहाँ पे छः ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, अरबी है, चाइनीज़ है, इंग्लिश है, फ्रेंच है, रसिया है और स्पेनिश है। इसी भाषाओं में यूएनओ में क्या होता है साथियों, काम होता है। लेकिन, लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जो मेनली वर्क होता है साथियों यूएनओ में वो इन दो भाषाओं में होता है। दो भाषाओं में किस में होता है, एक इंग्लिश में होता है ज़्यादा काम और एक फ्रेंच में होता है ज़्यादा काम। इसी दो लैंग्वेजेस को क्या किया गया है, मीन्स की मान्यता की अगर बात करें तो मान्यता तो इन छह लैंग्वेजेस को है, लेकिन जो वर्क करने की बात होती है मीन्स ज़्यादातर जो काम काज होता है वो या तो इंग्लिश में होता है या तो फ्रेंच में होता है। इसी दो लैंग्वेजेस में मेनली काम होता है। कभी कभार आपसे एमसीक्यू में ये भी पूछ देता है कि मेनली दो लैंग्वेजेस में किस किस लैंग्वेजेस में यूएनओ में कार्य किया जाता है। तो साथियों आप बता दीजिएगा कि वो लैंग्वेज है फ्रेंच है और इंग्लिश है, इसी दो लैंग्वेजेस में वहाँ पे मेनली ज़्यादातर काम किया जाता है। कहाँ पे, जब हम यूएनओ की बात करते हैं, जब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं। अब साथियों हम इसके अंग के बारे में पढ़ेंगे, इसमें कितने टोटल अंग हैं और जितने भी अंग हैं वो किस प्रकार के काम करते हैं, कौन-कौन से कामों को कौन-कौन सा ऑर्गन वहाँ पे डील करता है। तो साथियों यहाँ पे हमारे पास है छः प्रकार के अंगों के बारे में हमको पढ़ने के लिए मिलता है, जिसमें सबसे पहला अंग जो हम लोग पढ़ते हैं वो जनरल असेंबली के बारे में पढ़ते हैं। जनरल असेंबली को अगर हम हिंदी में रूपांतरण करें तो इसका मतलब होता है महासभा, मीन्स कि बहुत बड़ी सभा। जैसे हमारे देश में संसद है उसी तरह यहाँ पे भी क्या है, बहुत बड़ी सभा है। अब आप सोचिए हमारे देश में एक पार्लियामेंट है, उस पार्लियामेंट में जितने भी पार्लियामेंट मेंबर्स होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, सभी को सभी वहाँ पे बैठते हैं, सभी को बैठने का अच्छी व्यवस्था होती है, तमाम चीज़ें होती है। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि ये इंटरनेशनल लेवल पे है, तो ये कितनी बड़ी सभा होगी, इसीलिए इसका नाम क्या दिया गया, इसका नाम दिया गया है महासभा और इंग्लिश में इसको जनरल असेंबली कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पे बैठ के क्या करते हैं, यहाँ पे एक सौ तिरानवे मेंबर आते हैं और ये बैठ के क्या करते हैं, ये बैठ करके वहाँ पे क्या करते हैं, बातचीत करते हैं। किस मुद्दे पे बात करते हैं, तो ये काम काज को देखते हैं कि किस प्रकार के लोग वहाँ पे कौन कौन से काम करते हैं। मीन्स कि जो कॉन्सेप्ट दिया जाता है महासभा का, जैसे अपने संसद में बैठकर क्या किया जाता है, बिल पारित किया जाता है, एज यूजुअल यहाँ पे भी ये लोग बैठ के क्या करते हैं, ये इंटरनेशनल लेवल पे बिल को पारित करते हैं। कहाँ पे, महासभा में बैठ के। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ महासभा आपको समझ में आ गया होगा। अब इसके बारे में देखिए, टोटल इसमें कितने सदस्य हैं जनरल असेंबली में, तो साथियों टोटल इसमें एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। किसके अंतर्गत, अगर हम यूएनओ की बात करते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं, तो टोटल इसमें एक सौ तिरानवे देश सदस्य है। हर देश से एक आदमी जाएगा, मीन्स कि हर एक देश से एक व्यक्ति का यहाँ पे जाना अनिवार्य होता है। कब जाना अनिवार्य होता है, जब दोस्तों जनरल असेंबली की मीन्स की महासभा की जब मीटिंग होती है, तो मीटिंग में हर देश से मीन्स कि एक सौ तिरानवे अगर देश इसमें मेंबर है तो एक सौ तिरानवे देश से एक एक आदमी वहाँ पे जाएगा ही जाएगा, ठीक। एक देश से, जैसे भारत से मैं आपको एग्जांपल देकर के बताना चाहता हूँ, अगर भारत है, भारत से एक आदमी को तो जाना मैंडेटरी है, लेकिन एक साथ कितने लोग भारत से जा सकते हैं, एक साथ भारत से मैक्सिमम पाँच लोग जा सकते हैं। कहाँ पे जा सकते हैं साथियों, तो यूएनओ में भारत से एक साथ पाँच लोग जा सकते हैं। मैक्सिमम की मैं बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम पाँच लोग जा सकते हैं। और मिनिमम की मैं बात करूँ तो मिनिमम एक लोग को तो जाना ही जाना है, लेकिन ये पाँच लोग जाएंगे तो पाँचों अलग अलग बात नहीं कहेंगे, ये, ये नहीं कहेंगे पाँच लोग हाँ, हम, हम राम कहेंगे, हम श्याम कहेंगे, हम घनश्याम कहेंगे, नहीं, ये पांचों लोग अगर जाते भी हैं यूएनओ में तो ये पांचों लोग क्या करेंगे, एक ही बात करेंगे। बात क्या करेंगे, एक ही बात करेंगे, क्योंकि एक ही बात वहाँ पे की जा सकती है। अगर पांच लोग के द्वारा, अगर भारत के रिप्रेजेंटेटिव पांच लोग अगर गए हैं तो पांचों लोग जा करके एक ही बात करेंगे, ये नहीं कि वो अलग बात कर रहे हैं, वो अलग बात कर रहे हैं, वो अलग बात कर रहे हैं। तो ये चीज़ आपको समझ करके रखना है। मीन्स कि मैक्सिमम पाँच लोग जा सकते हैं किसी देश से, लेकिन बात वो एक ही करेंगे। यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ ये है, America is equal to America is equal to India है साथियों, आपको समझ में आ जाना चाहिए। मीन्स कि जितना अमेरिका का अधिकार है यूएनओ पे, उतना ही इंडिया का भी अधिकार है यूएनओ पे। आपको ये बात समझ में आ रही है कि अगर अमेरिका का एक वोट माना जाएगा तो इंडिया का भी एक वोट माना जाएगा। तो इसीलिए एक वोट का एक पर्सन का यहाँ पे क्या दिया गया है, कॉन्सेप्ट दिया गया है। नहीं तो अमेरिका में ये अमेरिका के सारे सदस्य पार्लियामेंट को वहाँ के चले आएंगे तो अमेरिका वाले ज़्यादा वोट दे देंगे। तो इस प्रकार से नहीं बनाया गया, इसलिए बनाया गया कि एक देश से एक ही प्रतिनिधि जाएगा और मैक्सिमम पांच प्रतिनिधि वहाँ से जा सकते हैं, लेकिन पांचों बात एक ही करेंगे। वो सारी बातें मैंने यहाँ पे जो मैंने ये बातें लिखी हैं उसमें ये सारी बातें मैंने आपको कॉन्सेप्ट के तौर पे बता दिया। अब एग्जाम्पल में देख सकते हैं India is equal to America, जितना इंडिया का वेटेज है कहाँ पे, यूएनओ में, उतना ही अमेरिका का भी वेटेज है यूएनओ में। तो आप इस तरह से समझ सकते हैं, यहाँ पे संसद के तरह से बैठ करके कार्यकाज किया जाता है। और साथियों मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ ये बता देना चाहता हूँ, जब हम जनरल असेंबली की बात करते हैं तो इसकी जो अमूमन बैठक होती है वो एक साल में एक बार इसकी बैठक जरूर होती है। और बेसिकली जो इसकी बैठक होती है साथियों वो सितंबर महीने से, सितंबर से दिसंबर के महीने में इसकी बैठकों को क्या किया जाता है, ऑर्गेनाइज किया जाता है। किसके बैठकों को, जब हम यूएनओ के बैठक की बात करते हैं और वो भी खास करके जनरल असेंबली जो महासभा होती है, महासभा के बैठक के बारे में बात करते हैं, तो ये साल में एक बार इनकी बैठक अवश्य होती है। और उस बैठक कब होती है जनरली, तो वो सितंबर से लेकर के अक्टूबर के महीने में इनकी बैठक को क्या किया जाता है, यहाँ पे आयोजन कराया जाता है। इसी के बारे में यहाँ पे जो भी जानकारी थी उस जानकारी को मैंने यहाँ पे शेयर कर दिया। अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं सब दस साथियों, सबसे जो न्यू मेंबर है इस समय, जो मीन्स की यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो यूएनओ का सबसे जो न्यूनतम सदस्य है, जो सबसे नया वाला सदस्य है दोस्तों, उसका मैं आपको नाम बताना चाहूँगा उस देश का। उस देश का नाम है दोस्तों साउथ सूडान, मीन्स की दक्षिणी सूडान। दक्षिणी सूडान एक छोटा सा देश है, वो देश अभी एक सौ तिरानवेवां नंबर के सदस्यता क्या किया है, ग्रहण किया है। कहाँ पे, यूएनओ में, मीन्स की यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन में ये एक सौ तिरानवेवें नंबर का सदस्य देश है। कौन सा सदस्य देश है, आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि वन नाइन्टी थर्ड नंबर का जो अभी रिसेंटली में जो देश शामिल हुआ है यूएनओ में, उस देश का क्या नाम है, तो दोस्तों उस देश का नाम है साउथ सूडान। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जो हम बात करने वाले हैं, किसकी बात कर रहे हैं, जो हम लोग जनरल असेंबली की बात कर रहे हैं साथियों, यहाँ पे बैठ के वो क्या करते हैं, यहाँ पे वो बजट को पारित करते हैं। सारे देश यहाँ पर पैसा देते हैं, मीन्स कि सारे देश पैसा देने का मतलब ये हो गया कि अमेरिका भी यहाँ पे पैसा देता है, is equal to India भी पैसा देता है। जो पैसा देने का जो बात होता है तो अमेरिका अपने जीडीपी के अकॉर्डिंग, जो ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है, उस जीडीपी के अकॉर्डिंग अमेरिका पैसा देता है। और इंडिया क्या करता है, अपने जीडीपी के अकॉर्डिंग, मीन्स कि जो इसका ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसके अकॉर्डिंग इंडिया यहाँ पे क्या करता है, पैसा देता है। ये बातें आपको समझ में आ गई होगी। अपने जीडीपी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पे क्या करना होता है, पैसा देना होता है। कहाँ पे, जब हम जनरल असेंबली की बात करते हैं, ठीक। अब आगे हम बात करते हैं। अब आप लोग कहेंगे कि क्यों इंडिया इसका सदस्य देश है, क्यों इंडिया अपना जीडीपी का वहाँ पे एक हिस्सा वहाँ पर देता है, तो दोस्तों ये यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है और इंडिया अगर वहाँ का मेंबर है तभी आज हम सुख शांति से अपने घरों में बैठे हैं, वरना कभी का चाइना इसको क्या किया होता, चाइना है और भी अन्य देश है, इस पर रोज़ बम, परमाणु बम फेंकते, कुछ ना कुछ कोई ना कोई बम फेंकता, कोई ना कोई अटैक करता रहता। लेकिन हम यूएनओ के मेंबर हैं और शांतिप्रिय राष्ट्र हैं, इसीलिए आज हम क्या करते हैं, हम शांति से अपने घरों में बैठे रहते हैं। अब बात करते हैं इसमें न्यू मेंबर को किस तरह से शामिल किया जा सकता है। अगर यूएनओ में न्यू मेंबर की बात करते हैं, मीन्स कि न्यू राज्य को, न्यू कंट्री को अगर शामिल होना है तो कैसे शामिल किया जा सकता है। तो न्यू मेंबर को शामिल नहीं, इसका डिसीजन यूएनओ की महासभा लेगी। अगर किसी नए सदस्य राष्ट्र को शामिल करना है, मीन्स कि किसी देश को अगर नए देश को शामिल करना है तो उसको क्या किया जाएगा, पहले टू थर्ड मेजोरिटी से यहाँ पे बहुमत पारित करवाया जाएगा। अगर बहुमत अगर पारित हो जाता है, कितने के बहुमत से, जो एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं उन एक सौ तिरानवे सदस्य दो तिहाई बहुमत से अगर पारित हो जाता है तब किसी नए राष्ट्र को क्या किया जाता है, इसमें शामिल किया जाता है। किसमें, यूएनओ में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यूएनओ से मीन्स रिलेटेड जो महासभा है, जिसको हम लोग जनरल असेंबली कहते हैं, ये सारी बातें यहाँ पे आपको समझ में आ गई। अभी इसको मैं रिवीजन भी कराऊंगा, अभी मैं छः अंग बता लेता हूँ आपको, इसके बाद से मैं इसका अच्छे से रिवीजन कराऊंगा, इसका एक एक पॉइंट आपके दिमाग में बैठ जाएगा और आप इस वीडियो को दो से तीन बार देख लेंगे। आपका यूएनओ का जो डर है, जो आपके एग्जामिनेशन में बार बार पूछा जा रहा है और बार बार आप लोग गलत करके आ रहे हैं, वो डर आपके दिमाग से निकल जाएगा। और साथ ही साथ मैं ये भी बता देना चाहता हूँ साथियों, जो पॉलिटी का यहाँ पे सेशन लिया जाएगा वो भी मैं लूँगा, क्योंकि वो भी आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है और उससे भी भर भर के आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। जब आप UTTARAKHAND JUDICARY का previous year paper देखेंगे साथियों, आपको वहां पे एनालिसिस करने को मिलेगा कि हाँ कहां से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है और कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन किस टॉपिक से हमारे पूछे जा रहे हैं। दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैंने काफ़ी previous year paper मैंने करा दिया है अपने इसी यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने उसको नहीं वॉच किया है तो आप प्लीज़ उसको वॉच करिएगा और उसमें देखिएगा, मैं एनालिसिस के साथ मैं बताया हूँ कि हाँ इस टॉपिक से इतना क्वेश्चन इस एग्जामिनेशन में पूछा गया, इस टॉपिक से इतना क्वेश्चन इस एग्जामिनेशन में पूछा गया है। अब साथियों हम बात करते हैं यूएनएससी की, जिसको हम लोग United Nation for Security Council के नाम से जानना जा, जानते हैं, जिसको हम लोग सुरक्षा परिषद के नाम से भी हम लोग जानते हैं। अक्सर ये सुरक्षा परिषद हमारे देश में हमारे टीवी पे ये बड़ा एक मुद्दा रहता है कि सुरक्षा परिषद के द्वारा इस प्रकार का निर्णय लिया गया, सुरक्षा परिषद के द्वारा इस प्रकार का कार्य किया गया। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इसके बारे में हम लोग अक्सर पढ़ा करते हैं। अगर सुरक्षा परिषद की हम बात करते हैं साथियों, तो इसमें टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं। आपने अभी जनरल असेंबली में पढ़ा है कि वहाँ पे टोटल एक सौ तिरानवे सदस्य देश हैं। ये सदस्य देश एक सौ तिरानवे सदस्य देश की बात करता है, लेकिन, लेकिन यहाँ पे हम किस चीज़ की बात करते हैं, यहाँ पे हम सुरक्षा परिषद की बात करते हैं, United Nation for Security Council की बात करते हैं। साथियों सुरक्षा परिषद कार्य क्या करता है, किस प्रकार का ये कार्य देखता है। जैसे हमारे देश में पुलिस व्यवस्था है, पुलिस देखभाल करती है, सिक्योरिटी का काम देखती है, उसी प्रकार से दोस्तों ये भी क्या करता है, ये इंटरनेशनल पे, इंटरनेशनल लेवल पे सिक्योरिटी को हमारे क्या करता है, मेंटेन करने का कार्य करता है। कौन करता है, तो ये सुरक्षा परिषद के द्वारा ये कार्य किया जाता है और ये पुलिस के तौर पे ही काम करता है। इसके अगर मेंबर्स की हम बात करते हैं साथियों, तो इसमें टोटल पंद्रह मेंबर्स होते हैं। पंद्रह मेंबर्स कौन-कौन से पंद्रह मेंबर्स होते हैं, तो जो ये एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं, उस एक सौ तिरानवे देश के सभी मेंबर्स इसमें क्या होते हैं, इसके मेंबर बनते हैं। अब ये कैसे मेंबर्स बनेंगे, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं, कोई देश होगा ए नाम से होगा, कोई देश बी नाम से होगा, कोई नाम, कोई देश सी नाम से होगा, कोई देश डी नाम से होगा, कोई देश ई नाम से होगा। तो इसी तरह से जो अल्फ़ाबेटिकल लेटर में जो देश इस नाम से शामिल हैं, उस देश के अल्फ़ाबेटिकल लेटर से इसके देश को क्या बनाया जाता है, सदस्य बनाया जाता है। किसका सदस्य बनाया जाता है? तो सुरक्षा परिषद का सभी देशों को सदस्य बनाया जाता है। जैसे कि इंडिया आई नौ पे, नौवें नंबर पे इसका आएगा। अगर अल्फ़ाबेटिकल लेटर से देखा जाए तो इंडिया जो आई हमारा लेटर है वो नौवें लेटर पे आता है, मीन्स कि नौवें लेटर पे हमारा इंडिया आता है। तो जब इसका समय आएगा तो ये नौवें लेटर पे जब आई का बारी आएगा तो हमारा इंडिया भी उसका क्या बन सकता है, मेंबर बन सकता है। किसका? सुरक्षा परिषद का हमारा इंडिया भी मेंबर बन सकता है। दोस्तों इसमें पंद्रह जो मेंबर होते हैं इसमें से सिर्फ दस ही मेंबर अस्थायी मेंबर होते हैं, पांच जो मेंबर होते हैं वो अस्थायी होते हैं। अब अस्थायी मेंबर क्या होता है, अब ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि अस्थायी मेंबर और अस्थायी मेंबर किसको कहते हैं। साथियों आप सभी को पता होगा यूएनओ के अंतर्गत पांच अस्थायी मेंबर्स को रखा गया है, जिसको कि हम लोग परमानेंट मेंबर्स के नाम से जानते हैं। और उस परमानेंट मेंबर में पहला मेंबर कौन है साथियों, तो पर पहला जो मेंबर है वो अमेरिका है, जो सेकेंड मेंबर है साथियों वो ब्रिटेन है, जो थर्ड मेंबर है साथियों वो चाइना है, जो फोर्थ मेंबर है वो रशिया है, और जो फिफ्थ मेंबर है साथियों फ्रांस है। इसी पांच देशों के द्वारा क्या बनाया गया है यूएनओ के, ये यूएनओ के ये क्या है, ये शुरुआत से मेंबर है। और इन लोगों के पास क्या है साथियों, एक विशेष पावर है जिसको हम लोग वीटो पावर के नाम से जानते हैं। वीटो पावर दोस्तों क्या होता है, वीटो पावर एक ऐसा पावर होता है जो काम को करवाने की शक्ति होती है, लेकिन लेकिन यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं, इस वीटो पावर का ये लोग निगेटिव यूज़ करते हैं। और ये क्या करते हैं, ये जो पांचों देश है, जो अमेरिका है, ब्रिटेन है, चाइना है, रसिया है, फ्रांस है, ये काम को रुकवाने का कार्य करते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, ये लोग अड़ंगा लगा देते हैं कि हम हम ये काम नहीं करने देंगे, तो ये काम को क्या करते हैं, यहाँ पे रोकने का काम करते हैं। ये लोग पावर का अपने निगेटिव एक्सरसाइज करते हैं, निगेटिव यूज़ करते हैं। अगर ये दसों देश कह रहा है, मीन्स कि ये पांचों देश चारों देश कह रहा है कि हाँ इसको सदस्यता दी जाएगी, अगर फ्रांस कह दिया कि नहीं दी जाएगी तो वहाँ पे नहीं दी जाएगी, क्योंकि इसके पास वीटो लगाने की शक्ति है और उसी वीटो के बारे में यहाँ पे बात किया जा रहा है। तो आप लोगों ने देख लिया कि यहाँ पे जब सुरक्षा परिषद की हम साथियों बात करते हैं तो टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं। पंद्रह मेंबर्स में से दस मेंबर अस्थायी मेंबर होते हैं जो कि ये परमानेंट मेंबर नहीं होते हैं, प्लस पाँच जो मेंबर होते हैं साथियों इसमें परमानेंट मेंबर होते हैं। ये कौन से मेंबर होते हैं, परमानेंट मेंबर। इन दोनों को मिला करके पंद्रह सदस्य इसमें अंतर्गत होते हैं। किसके अंतर्गत, जब हम सुरक्षा परिषद की बात करते हैं तो सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य होते हैं। ठीक दोस्तों, ये जो दो दो साल के लिए ये जो दस मेंबर नियुक्त हो रहे हैं, जो दस नंबर की मैंने बात बताया जो अल्फ़ाबेटिकल लेटर में है, इसमें एक एक मेंबर सबका तो टेन्योर आना चाहिए। इसमें टोटल एक सौ तिरानवे देश है तो एक सौ तिरानवे देशों का भी तो इसमें आना चाहिए। भाई सोच रहा है इंडिया की मेरा कब टेन्योर आएगा, पता चला इंडिया का टेन्योर ही नहीं आ रहा है, एक देश पहले ही से दस साल से बैठा है। तो इसके लिए एक क्या किया गया, एक टर्म लगाया गया कि एक देश जो है, जो उसका परमानेंट मेंबर नहीं है, वो दो दो साल के लिए क्या किया जाएगा, सुरक्षा परिषद का उसको मेंबर बनाया जाएगा। और उसी के बारे में बताया गया, मीन्स कि दो दो साल के लिए एक एक देश को क्या किया जाएगा, चुना जाएगा और उसको सुरक्षा परिषद का क्या बनाया जाएगा, मेंबर बनाया जाएगा। अब दोस्तों देख लीजिए सिक्योरिटी काउंसिल किस तरह से वर्क करती है। अगर दोस्तों सिक्योरिटी काउंसिल की बात अगर हम करते हैं तो ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, ये पुलिस के तौर पर काम करता है। जैसे हमारे देश में पुलिस काम करता है उसी तरह से ये भी कार्य करता है। दोस्तों अगर इनके बैठक की बात करते हैं तो ये जनरली चौदह दिन पर एक बार बैठक अपनी करते हैं, मीन्स कि चौदह दिन में के अंतर्गत ये एक बार अपनी बैठक अवश्य करते हैं। कहाँ पे बैठक करते हैं, जहाँ पे इनका हेडक्वार्टर है। चौदह दिन में एक बार ये अवश्य अपनी बैठक करते हैं। अगर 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 कोई इमरजेंसी होती है तो ये अपनी बैठक विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स में भी कर सकते हैं। अगर लग रहा है कि आक्रमण कोई देश किसी राष्ट्र पे करने वाला है तो ये क्या कर सकते हैं, ये 24 घंटे में भी अपनी बैठकों को क्या कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो ये बातें आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी पड़ेगा। इनका जो हेड होता है वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से बनाया जाता है और उसी 15 सदस्यों में से होता है जो इनका हेड बनाया जाता है। अब हेड में ये नहीं है कि जो अस्थायी मेंबर है वही हेड बनेगा, नहीं। हेड की बात अगर करते हैं तो जो पंद्रह सदस्य होते हैं, पांच अस्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं जो दो दो साल के लिए नियुक्त किए जाते हैं। उसी में से किसी भी देश को क्या बनाया जाता है, इसका हेड बनाया जाता है, इसका मुखिया बनाया जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको दो चीज़ें अच्छे से समझ में आ गई होगी। पहले तो महासभा आप लोगों ने समझ लिया जिसमें एक सौ तिरानवे सदस्यों की बात की जा रही है, एक सौ सदा, एक सौ, एक सौ तिरानवे सदस्य राष्ट्रों की बात की जा रही है, और आप लोगों ने सुरक्षा परिषद को देख लिया जो कि पंद्रह देशों की बात की जा रही है। मीन्स कि पंद्रह इसके मेंबर होते हैं, जो पाँच अस्थायी मेंबर होते हैं और दस अस्थायी मेंबर होते हैं जो कि दो दो साल के लिए चुने जाते हैं। अब नेक्स्ट की हम बात करते हैं साथियों, जिसको हम लोग सचिवालय कहते हैं। अब सचिवालय क्या होता है, जो प्रशासनिक वर्क को देखता है, जो कागज पत्तर के कार्य कामकाज को देखता है, उसको क्या कहते हैं, उसको सेक्रेटरिएट कहते हैं। जैसे आपके देश में सचिवालय का कॉन्सेप्ट है, सचिवालय में आप क्या जाते हैं, सचिवालय में जाएंगे तो वहाँ पे कागज पत्तर से रिलेटेड जो भी चीज़ होती है उसको डील किया जाता है। तो सेम ऐसा ही यहाँ पे सचिवालय का निर्माण किया गया है। और ये क्या करता है, ये सचिवालय प्रशासनिक वर्क को देखता है। मीन्स कि किसी भी देश के कागज पत्तर को ये क्या करता है, देखने का, जाँचने का काम करता है। किसी भी प्रकार का कोई डिस्प्यूट होता है तो उसको ये देखता है। इसका जो हेड होता है साथियों वो एक आदमी होता है। अब सोच लीजिए एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं, आप ध्यान दीजिएगा एक सौ तिरानवे देश सदस्य है और उसका हेड कौन होता है, एक आदमी इसका हेड होता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग महासचिव कहते हैं। आप लोगों को पता है कि इसको क्या कहते हैं, महासचिव कहते हैं। साथियों 2017 में सत्रह में जो जिनको महासचिव नियुक्त किया गया है उनका नाम एंटोनियो गुटेरेस जी हैं। और ये आपके जीएस के पर्पज से भी ये क्वेश्चन बन सकता है कि जो 2017 में ये 9 साल के कार्यकाल के लिए चुने जाते हैं लोग। ठीक, अब आगे देखिए अब यहाँ पे हम आगे देखते हैं साथियों, ये जो है 2017 में इनको चुना गया था और इनका नाम क्या था? इनका नाम एंटोनिया गुटेरेस जी था। अब देखिए ये पाँच साल के लिए इलेक्ट होते हैं, नौ साल के लिए नहीं, सॉरी गलत हो गया था। ये पाँच साल के लिए साथियों क्या होते हैं, अगर एक बार इनका चुनाव हो जाता है मीन्स की महासचिव का, तो ये पाँच साल अपने पद पे रह सकते हैं। तो अभी एंटोनिया गुटेरेस जी अभी क्या है, अपने पद पे महासभा के महासचिव के पद पे अभी नियुक्त हैं। तो ये आपसे क्वेश्चन बन सकता है। इस पोस्ट के लिए सिफारिश की जाती है और साथियों इस पोस्ट के लिए सिफारिश कौन कर सकता है, तो सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा इस पोस्ट के लिए सिफारिश की जाती है। समझ गए। अब देखिए इसमें क्वेश्चन कैसे बन सकता है कि क्वेश्चन क्या हो सकता है, महासचिव की नियुक्ति कौन कर सकता है, महासभा द्वारा सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर कौन कर सकता है, सिफारिश कौन करेगा, सिफारिश जो करेगा साथियों सुरक्षा परिषद करेगा और इनकी नियुक्ति कौन करेगा, महासभा, जिसमें एक सौ तिरानवे देश सदस्य हैं, वो एक सौ तिरानवे देश महासभा के द्वारा इसकी नियुक्ति की जाएगी। ठीक, ये क्या करता है, जो ये सिक्योरिटी हमारा ये जो सचिवालय है जिसको हम लोग सेक्रेटरिएट कहते हैं, जो कागज पत्तर के काम को देखता है, तो ये क्या करेगा, ये सारे कार्यवाही मीन्स की सचिवालय के द्वारा किया जाता है, जैसे कि डेटा कलेक्शन करना, रिपोर्ट्स को देना, ये तमाम चीज़ों का कार्य कौन करता है, ये सभी का सभी कार्य सचिवालय करता है। कहाँ का सचिवालय, ये यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सचिवालय की बात हम कर रहे हैं, उसी की बात ये कर रहा है। अब दोस्तों हमारे लिए इंपॉर्टेंट आ जाता है, जो कि हमारे एग्जामिनेशन से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट है और हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट है। हमें ये जानकारी रखना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि हम जुडिशरी के एस्पिरेंट हैं और जुडिशरी के इसके बारे में जानना जरूरी होता है। सबसे तो पहले हम बात करेंगे दोस्तों ये आईसीजे का फुल फॉर्म क्या होता है। दोस्तों इसको कहा जाता है international court of justice. International court of justice इसका नाम है, ठीक। और ये किस लिए बनाया गया है दोस्तों, ये न्याय देने के लिए बनाया गया। जैसे हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई है, उसी तरह इंटरनेशनल लेवल पे दोस्तों यहाँ पे क्या बनाया गया, यहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट बनाया गया और उसी इंटरनेशनल कोर्ट के बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों आपसे अक्सर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे सिचुएटेड है। तो साथियों मैं आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन के लिए बता दे रहा हूँ कि नीदरलैंड नामक शहर में, नीदरलैंड नामक शहर में द हेग नामक जगह पे इसका क्या है, इसका हेडक्वार्टर सिचुएटेड है। किसका, आईसीजे का, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का जो हेडक्वार्टर सिचुएटेड है वो द हेग में सिचुएटेड है। और द हेग कहाँ पे है, नीदरलैंड में है। ये पहला क्वेश्चन आपसे बन गया। दोस्तों अगर मैं आपसे बात करना चाहूँगा कि इन आईसीजे में आपकी जिज्ञासा होगी कि आईसीजे में कौन से मैटर जाते हैं, क्या हम फैमिली डिस्प्यूट को ले जा सकते हैं, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट को ले जा सकते हैं, हम अपने सिविल डिस्प्यूट को ले जा सकते हैं? जी नहीं, वहाँ पे इस टाइप के मैटर नहीं जाते हैं। अब देखिए वहाँ पे किस टाइप के मैटर जाते हैं। किसी भी प्रकार के वार क्राइम से रिलेटेड कोई भी मामला होगा तो वो कहाँ जाएगा, वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकता है। सेकंड बताया जा रहा है कोई देश दूसरे देश की टेरिटरी पर अगर गलत तरीके से अटैक करता है तो ये मामला कहाँ जा सकता है, ये मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकता है। ठीक, देखिए बड़े लेवल के जो भी इंटरनेशनल लेवल के मामले होते हैं वो सभी के सभी कहाँ जाते हैं, जो इंटरनेशनल लेवल का मामला होगा वही इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाता है। अब दोस्तों देखिए आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है आपका देखिए, इसमें टोटल पंद्रह जजेस होते हैं। किसकी बात कर रहे हैं हम? आईसीजे की बात करते हैं, मीन्स की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करते हैं। इसमें टोटल पंद्रह जजेस होते हैं और नौ का कोरम होता है। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे ये बता देना चाहता हूँ कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में किसी भी मामले का अगर हियरिंग करना है, उस मामले को अगर टेकअप करना है, तो कम से कम नौ जजेस अगर उपस्थित रहेंगे तभी उस मामले को क्या किया जाएगा, हियर किया जाएगा, उस मामले को सुना जाएगा। ये वहाँ पर कोरम है, मीन्स कि नौ जजेस अगर उपस्थित नहीं है तो उस मामले को उस दिन नहीं सुना जाएगा। ठीक, ये बात यहाँ पे बता दे रहा है। ठीक, और मैं आपको यहाँ पे ये भी बता देना चाहता हूँ कि जो यहाँ पे जज चुन के आए आते हैं कहाँ पे, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, वो जज अगर एक बार कोई जज किसी भी देश से चुन के चला आया तो वो नौ साल तक उसका क्या होता है, नौ साल तक उस जज का कार्यकाल रहता है। ये सारी चीज़ें, ये सारी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है और सारा आएगा एग्जामिनेशन में तो आपको एक एक नंबर दिला करके जाएगा, आपका एक एक नंबर लूज करके ये नहीं जाएगा। ठीक, मैं आपके इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों जो डॉक्टर नागेंद्र सिंह थे ये इंडिया के हैं, जो कि आईसीजे में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष भी रहे हैं। ये इंडिया के हैं डॉक्टर नागेंद्र सिंह। ये आईसीजे में जो तेरह जो पंद्रह पोस्ट हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जो जजेस के, उसमें से भी एक पोस्ट होता है अध्यक्ष का और एक पोस्ट, पोस्ट होता है उपाध्यक्ष का। तो दोस्तों ये जो हमारे डॉक्टर नागेंद्र सिंह हैं ये वहाँ पे अध्यक्ष भी थे और उपाध्यक्ष के भी पोस्ट पे क्या थे, सुशोभित थे। तो ये आपके लिए गर्व की बात होगी कि हमारे इंडिया से भी कोई इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा करके नौ पंद्रह जजेस में तो शामिल ही था, लेकिन पंद्रह जजेस में भी खास पोस्ट पे शामिल था। वो था पोस्ट कौन सा था, वो अध्यक्ष का पोस्ट था और उपाध्यक्ष का पोस्ट था। और ये कौन थे, डॉक्टर नागेंद्र सिंह। आपको ये बातें पता होनी चाहिए। आज इंडिया के चार जजेस आईसीजे में गए हैं। आज तक इंडिया से अभी तक चार जजेस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में गए हैं। पहले जो जज गए थे वो सर बेनेगल राव गए थे, सर जिसको हम लोग बी एन राव जिसको कहा जाता है, जिन्होंने हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का ड्राफ्ट सबसे पहले इन्हीं के द्वारा प्रिपेयर्ड किया गया था। और प्रिपेयर्ड करके क्या किया गया था, इनके द्वारा प्रिपेयर्ड करने के बाद सर बी एन राव के द्वारा और बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को दिया गया था। ठीक, दूसरे नंबर पे कौन गए थे, डॉक्टर नागेंद्र सिंह गए थे। ये नो, ये इनका कार्यकाल अलग था, इनका कार्यकाल अलग था, इनका अलग, इनका अलग, सबका कार्यकाल साथियों अलग अलग है। ये एक बार चुने गए थे साहब बेनेगल राव जी, तो ये नौ साल तक अपने पद पे सुशोभित थे। आर एन मीन्स की नागेंद्र सिंह जो थे ये नौ साल तक ये अपने पद पे सुशोभित थे। मीन्स कि एक बार में अगर किसी देश से एक व्यक्ति को अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के लिए चुन लिया जाता है तो वो नौ साल तक वहाँ पे बना रहता है, नौ साल तक फिर दूसरे लोगों को चुन करके नहीं भेजा जाता है। मीन्स कि सभी लोगों का जो डेट है वो अंतराल अंतराल पे है। तो आप देख सकते हैं कि साठ साल पचहत्तर साल हमारे देश को आज़ाद हुए हो गए और आज तक चार लोगों को क्या बताया गया, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इंडिया से गए हैं। पहले जो गए हैं सर बेनेगल राव गए हैं, दूसरे गए हैं हमारे नगेंद्र सिंह साहब गए हैं, तीसरे जो नंबर पे गए हैं वो आर एस पाठक साहब गए हैं और जो चौथे नंबर पे गए हैं इस समय 2017 में गए हैं वो दलबीर सिंह भंडारी साहब यहाँ पे गए हैं। तो आपको ये बातें सारी यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन जो थी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ होगा जो आपके एग्जामिनेशन के लिए आएगा वो सारी बातें मैंने यहाँ पे कोट कर दिया। कोई भी दो जज एक साथ एक देश से नहीं जाएगा, वो अलग-अलग समय पे और अलग-अलग टाइम पे वो जज क्या करेंगे, उस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जा सकते हैं। एक साथ दो जज एक देश से नहीं जा सकते हैं, ये इसका पॉलिसी है। अब हम दोस्तों बात करते हैं इकोसॉक की, जिसको इकोनॉमिक सोशल एंड काउंसिल के नाम से हम लोग जाना जाता है और इसको हिंदी में आर्थिक एवं सामाजिक परिषद के भी नाम से जाना जाता है। दोस्तों अगर इसमें मेंबर्स की बात करते हैं तो इसमें टोटल चौवन मेंबर्स होते हैं। किसमें? अगर इकोसॉक की बात करते हैं तो इकोसॉक में टोटल चौवन मेंबर होते हैं और इसमें एक अध्यक्ष होता है। यहीं पे आपको क्वेश्चन में फंसाया जाता है कि इकोसॉक में कितने मेंबर होते हैं, तो इकोसॉक में चौवन मेंबर होते हैं और इकोसॉक में अध्यक्ष एक कितने होते हैं, दो होते हैं कि एक होते हैं, तो एक अध्यक्ष यहाँ पे होते हैं। क्या अध्यक्ष के साथ साथ उपाध्यक्ष भी होते हैं? तो जी बिल्कुल नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या होते हैं यहाँ पे अध्यक्ष होते हैं। और जो अध्यक्ष का कार्यकाल होता है, मीन्स कि जो इकोसॉक के मेंबर बनेंगे वह तीन साल तक रहेंगे। जैसे यहाँ पे चौवन लोगों को अगर इकोसॉक का मेंबर बनाया गया है तो एक मेंबर कितने दिनों तक रह सकते हैं, तो जो एक मेंबर रहेंगे साथियों वो तीन साल तक मेंबर रहेंगे और जो अध्यक्ष बनेंगे वो एक साल तक ही अध्यक्ष पद पर अपने सुशोभित रहेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है इसमें अध्यक्ष का कार्यकाल एक साल तक होता है, यहाँ पे भी आपको फंसाया जा सकता है। जो अध्यक्ष का जो कार्यकाल होता है साथियों वो अध्यक्ष का कार्यकाल एक साल होता है और जो चौवन मेंबर होते हैं चौवन मेंबर्स में से एक लोग को क्या किया जाता है, यहाँ पे अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट देखते हैं साथियों, जिसको हम लोग न्यासिता परिषद के नाम से जानते हैं, जिसको हम लोग ट्रस्टीशिप काउंसिल के नाम से जानते हैं। अब ये जो संस्था है, जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है, अब साथियों ये यूएनओ के अंतर्गत शामिल तो हैं, लेकिन अब इसका काम नहीं हो रहा है। मीन्स कि अब ये जो इसकी संस्था है इसको ऑब्सोलीट कर दिया गया है, समाप्त कर दिया है। कब इसको समाप्त किया गया था? आफ्टर उन्नीस सौ चौरानवे में इसको सस्पेंड कर दिया गया था। यूएनओ का पार्ट है अभी भी न्यासिता परिषद, बस ऑपरेशन इसका सस्पेंड कर दिया गया। तो आपसे अगर कोई पूछेगा कि यूएनओ में टोटल कितने मेंबर्स हैं, तो साथियों आपको बताना है छः सदस्य देश हैं, मीन्स कि छः ऑर्गन्स हैं। अगर ऑर्गन्स की बात करते हैं तो छः ऑर्गन्स हैं। अगर वीटो लगाने वाले देशों की बात करते हैं तो पाँच देश हैं। अगर लैंग्वेजेस की बात करते हैं साथियों तो छः लैंग्वेजेस हैं। बेसिकली अगर पूछेंगे कि कितने लैंग्वेजेस में काम होता है तो दो लैंग्वेजेस में काम होता है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको रिवीजन कराने के लिए यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि किस प्रकार से आप चाहेंगे तो इसको रिवीजन कर सकते हैं। देखिए यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करते हैं तो ये इंटरनल जो ये होता है ये इंटरनल गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होता है। यूएनओ की अगर हम बात करते हैं तो ये इंटरनल गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन होता है। इसका विचार किसने दिया था? तो साथियों इसका विचार जो दिए थे वो डी रूजवेल्ट जी के द्वारा दिए गए थे, जो अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति थे, जो डी रूजवेल्ट जी थे, इनके द्वारा ही क्या दिया गया था, इसका कॉन्सेप्ट दिया गया था। किसका कॉन्सेप्ट दिया गया था? तो साथियों यूएनओ का निर्माण करने का कॉन्सेप्ट किसके द्वारा दिया गया था? तो ये अमेरिका के राष्ट्रपति डी रूजवेल्ट के साहब के द्वारा ये प्रस्ताव दिया गया था कि आप लोग क्या करें, एक यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का इंफॉर्मेशन करें, मीन्स कि उसका गठन करें। अगर साथियों हम इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो हेडक्वार्टर जो होता है यूएनओ का वो अमेरिका में, आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया गया। अगर भाषाओं की बात करते हैं साथियों तो इसके पास ऑफिशियल छः लैंग्वेजेस हैं, लेकिन जो ऑफिशियल दो लैंग्वेजेस हैं जिसको कि ऑफिशियल लैंग्वेज में ई और एफ मीन्स कि इंग्लिश और फ्रेंच, इसी दो लैंग्वेजेस में यहाँ पे क्या किया जाता है, बेसिकली काम किया जाता है। दोस्तों इनिशियल स्टेज पे अगर हम इसके सदस्यों की बात करते हैं तो 50 सदस्य इनिशियल लेवल पर थे और एक सदस्य इसमें जोड़ दिया गया, कब, इसका नाम पोलैंड था, तो इक्यावन सदस्य इनिशियल स्टेज पे थे। और साथियों अगर हम एक सौ तिरानवे देश की अगर बात करते हैं तो यूएनओ के अंतर्गत एक सौ तिरानवे देश हैं, प्लस इसके अंदर दो ऑब्जर्वर स्टेट भी हैं। एक जो ऑब्जर्वर स्टेट है मीन्स कि एक सौ तिरानवे के अंतर्गत ही ये शामिल है, एक सौ पंचानवे ये नहीं हो जाएंगे, दो जो ऑब्जर्वर स्टेट की बात कर रहा हूँ, ये जो ऑब्जर्वर स्टेट है ये भी एक सौ तिरानवे के अंतर्गत ही शामिल है। और एक जो ऑब्जर्वर स्टेट का नाम है, ये ऑब्जर्वर का मीन्स कि ये ऑब्जर्व करते हैं, अब इनको ऑब्जर्वर स्टेट के नाम से जाना जाता है कि ये ऑब्जर्वर स्टेट है। एक का नाम है होली सी और दूसरे का नाम है फिलिस्तीन। तो दोस्तों इस तरह से आपसे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि यूएनओ के अंतर्गत कौन से सदस्य हैं जो कि ऑब्जर्वर स्टेट के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे एक होली सी हो गया और दूसरा जो हो गया फिलिस्तीन हो गया। दोस्तों अगर चार्टर की बात करते हैं तो चार्टर 25 अप्रैल 1950 को मीन्स की 50 देशों में, 50 देशों के द्वारा अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को नामक शहर में बैठ करके उसको तैयार किया गया था। 25 जून 1945 को चार्टर को अडॉप्ट कर लिया गया था और अडॉप्ट करने के बाद 24 अक्टूबर 1945 को उसको क्या किया गया, इसको लागू कर दिया गया, इस पर इफेक्ट में ला दिया गया, इस पे कामकाज करने के लिए। इसका इंडिया की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इंडिया इसका मेंबर कब बना, तो 30 अक्टूबर 1945 को इंडिया ऑफिशियली इसका मेंबर बना दिया गया। किसका मेंबर बना दिया गया, यूएनओ का, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो मेंबर है इंडिया को 30 अक्टूबर 1945 को इसका मेंबर बना दिया गया। साथियों अगर हम अंग की बात करते हैं तो इसमें कितने अंग होते हैं, तो दोस्तों अभी मैंने आप सभी को डिटेल में एनालिसिस कराया कि इसमें जो टोटल मेंबर्स की बात करते हैं, अंग की बात करते हैं, तो टोटल इसमें साथियों छः अंग है। जैसे कि यहाँ पे मैं महासभा की बात करता हूँ जो कि विश्व का संसद होता है, जिसमें कि एक सौ तिरानवे सदस्य देश होते हैं, ठीक। अब यहाँ पे देखिए दस, दस, दस जनवरी 1946 को हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है दोस्तों, तो इसका जो हेडक्वार्टर सिचुएटेड है किसका, जनरल असेंबली का, तो ये इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में होगा। यहाँ महासभा में क्या किया जाता है, यहाँ पे निर्णय लिया जाता है, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड कोई भी चीज़ होता है तो यहाँ पे निर्णय लिया जाता है और नए सदस्यों के संबंध पर क्या किया जाता है, विचार किया जाता है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि टू थर्ड के बहुमत से क्या किया जाता है, इसमें सदस्यों को शामिल करने का कोशिश किया जाता है और बजट पर यहाँ पे क्या किया जाता है, बजट पे काम किया जा सकता है। ठीक, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो इसका जो अंग था सुरक्षा परिषद की, जो कि मैंने आपको याद दिलाया था कि ये पुलिस के तौर पे काम करता है, जैसे हमारे देश में पुलिस होता है वैसे ही सुरक्षा परिषद पुलिस के तौर पे काम करता है।
इसमें टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं, दस जो होते हैं वो अस्थायी सदस्य होते हैं और पाँच जो होते हैं वो वीटो वाले सदस्य होते हैं जो कि अस्थायी सदस्य होते हैं। इसमें से मिलाकर के टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं। किसके अंतर्गत? सुरक्षा परिषद के अंतर्गत। दोस्तों ये मैं आपको रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बात करते हैं साथियों इकोसॉक के। इसके सदस्यों का चुनाव यूएन के महासभा का चुनाव की तरह से होता है। जैसे यूएन के महासचिव का चुनाव होता है, उसी तरह इनके इकोसॉक के सदस्यों का भी चुनाव होता है। अगर हम आईसीजे की हम बात करते हैं साथियों, अगर हम साथियों आईसीजे की बात करते हैं मीन्स की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करते हैं, तो इसमें क्या होता है, इसमें आप सभी लोगों को पता है कि इसमें टोटल पंद्रह जजेस होते हैं। कोरम की अगर हम बात करते हैं तो नौ जजेस अगर आते हैं तो कोरम पूरा होता है और एक जजेस का जो रिटायरमेंट की अवधि होती है वो एक अगर जज अगर किसी देश किसी जज को चुनकर भेज दिया गया तो वो नौ साल तक रह सकता है और उसे चाहे तो दोबारा भी चुना जा सकता है। इस पे भी किसी भी प्रकार की पाबंदी नहीं है। एक जज को दोबारा भी चुना जा सकता है अगले कार्यकाल के लिए, मीन्स कि अगले नौ साल के लिए। ठीक, अब यूएनएससी की बात करते हैं सुरक्षा परिषद का। तो सुरक्षा परिषद क्यों बनाया गया था? तो सुरक्षा परिषद शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए बनाया गया था। इसमें कितने मेंबर होते हैं? सुरक्षा परिषद में टोटल पंद्रह मेंबर होते हैं। दस जो होते हैं वो अस्थायी होते हैं, पाँच जो होते हैं अस्थायी मेंबर होते हैं, जिसके पास निषेधाधिकार मीन्स की वीटो लगाने की शक्ति होती है। ये क्या होता है? ये आदेशात्मक संस्था होता है। कौन? जो हमारा सुरक्षा परिषद होता है, ये आदेशात्मक सुरक्षा मीन्स की आदेशात्मक संस्था होती है। इनकी बैठक जनरली कितने दिनों में होती है? चौदह दिनों में एक बार होती है। अगर इमरजेंसी होने पर ये क्या करते हैं, ये विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स भी अपने बैठक को क्या क्या कर सकते हैं, ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। किसी भी मामले के लिए पाँच प्लस चार की सहमति आवश्यक होती है। पाँच देश वीटो वाले यहाँ पर होने अनिवार्य हैं। तो ये सारी बातें जो आपको मैंने पीछे नहीं बताया वो आपको रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं यहाँ पे बताता चल रहा हूँ, जिससे कि आपको ये याद होता रहे। अब दोस्तों हम सचिवालय की बात करते हैं, जिसको हम लोग सेक्रेटरिएट कहते हैं, जिसमें प्रशासनिक वर्ग को देखा जाता है। सभी अंग प्लस जितने भी अभिकरण होते हैं सभी क्या करते हैं, अपने कॉन्फ्रेंसेस, अपने रिपोर्ट, अपने डाटा और अपने बजट के बारे में कहाँ देते हैं, सारा रिपोर्ट यहाँ पर देते हैं। कहाँ पर देते हैं? सचिवालय में, जहाँ पे प्रशासनिक कार्य को देखा जाता है। सिक्योरिटी काउंसिल की सिफारिश पर जाता है, जो यहाँ पे महासभा जिसको चुना जाता है, जिसको महासचिव यहाँ पे चुना जाता है, वो किसकी सिफारिश पर जाता है? जब तक सुरक्षा परिषद अपनी सिफारिश नहीं देता है किसको, जनरल असेंबली को, महासभा को, तब तक किसी को चुना नहीं जाता है। ठीक, फॉर्मेस्ट रिप्रेजेंटेटिव की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कौन है? इस समय पुर्तगाल के एंटोनियो गुटारेस जी हैं, और मैंने ऑलरेडी आपको एंटोनियो गुटारेस जी के बारे में बता दिया। अब you UN sock की बात करते हैं, मीन्स की United Nation for Economic and Social Council की आर्थिक एवं सामाजिक परिषद की बात करते हैं तो साथियों इसमें टोटल चौवन सदस्य देश होते हैं और इनका कार्यकाल कितना होता है? एक सदस्य का कार्यकाल तीन साल होता है और इसके अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो साथियों इनके अध्यक्ष का कार्यकाल एक साल होता है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं आईसीजे की बात करते हैं, मीन्स की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात करते हैं। तो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के हेडक्वार्टर की हम बात करें तो इसका जो हेडक्वार्टर साथियों सिचुएटेड है वो नीदरलैंड नामक जगह पे सिचुएटेड है। इसमें टोटल पंद्रह जजेस होते हैं।
नौ जजेस का कार्यकाल होता है, मीन्स कि नौ जजेस का कोरम होता है और एक जजेस के रिटायर होने का भी कार्यकाल कितना होता है, नौ साल ही होता है। ये किस प्रकार के मैटर को डील करता है, तो ये वार क्राइम को देखता है और इलीगल स्टेटस एसेट्रा के मामले को ये क्या करता है, डील करता है। इंडिया से अगर हम बात करते हैं तो इंडिया से आईसीजे में अभी तक कौन-कौन गया है, तो आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया है। सर बी एन राव जी गए थे, नगेंद्र सिंह गए थे, और ये नगेंद्र सिंह क्या थे, ये अध्यक्ष भी थे और उपाध्यक्ष, ये दोनों पदों पे सुशोभित भी थे। आर एन पाठक साहब गए हैं और दलवीर सिंह भंडारी जी भी यहाँ पे गए हैं। तो ये सारी बातें यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर हम फंडिंग की बात करते हैं तो जीडीपी के अकॉर्डिंग मैंने बताया था फंडिंग जाता है तो यूएसओ 22% अपना फंडिंग देता है, अपने ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट चाइना 12% देता है, जापान 8% देता है और जर्मनी 6% देता है, यूके 4% देता है और इंडिया मीन्स की इक्कीसवें नंबर पे, मीन्स की फंडिंग जो देने में इक्कीसवें नंबर पे, और इंडिया का रैंक आप यहाँ पर देख सकते हैं zero point eight three percent यहाँ पे अपना फंडिंग यहाँ पे करता है। मैंने आपको बताया था India is equal to America, तो आप यहाँ से देख करके ये डाटा समझ सकते हैं। दोस्तों इस सेशन में इतना ही था। ये भी एक मैंने शॉर्ट रिवीजन के पर्पज़ से रख दिया है कि आपको अगर लगता है कि पाँच मिनट में आपको लर्न करना है, पाँच मिनट में देखना है, तो आप इसको देख सकते हैं। 24 अक्टूबर 1945 को इसका इस्टेब्लिशमेंट किया गया, छः अंग है, इसमें टोटल सदस्य एक सौ तिरानवे देश हैं। महासचिव की अगर हम बात करते हैं तो एटोन-, एंटोनिया गुटरेस जी हैं जो पुर्तगाल से। हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो न्यूयॉर्क अमेरिका में है। विश्व का लघु संसद जिसको हम लोग जनरल असेंबली के नाम से जानते हैं। यूनाइट यूएनएससी की बात करते हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की बात करते हैं तो इसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस अस्थायी मेंबर होते हैं जो कि दो-दो साल के लिए नियुक्त किया जाता है। जिसमें कि परमानेंट मेंबर की अगर हम बात करते हैं तो अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना, रसिया और फ्रांस होते हैं। और इसी के साथ साथ दोस्तों हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की हम बात करते हैं कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की यहाँ पे बात कर रहा है, इसके अंतर्गत क्या होते हैं, इसमें टोटल पंद्रह जजेस होते हैं और एक जजेस का जो कार्यकाल होता है वो नौ साल का होता है और कोरम भी एक जजेस का कितना होता है, नौ साल का होता है। और इंडिया के तरफ से अस्थायी प्रतिनिधित्व इस समय है रुचिरा कंबोज। अगर पूछ देता है कि यहाँ पे मीन्स की इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इंडिया के तरफ से अस्थायी प्रतिनिधि इस समय कौन है, तो इस समय जो अस्थायी प्रतिनिधि हैं हमारी वो रुचिरा कंबोज हैं। ठीक, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भारत के कौन कौन लोग हैं, सर बी एन राव गए हैं, नगेंद्र सिंह गए हैं, आर एस पाठक गए हैं और दलवीर सिंह भंडारी जी गए हैं, जो कि 2017 में इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। दोस्तों ये रहा आज का पूरा सेशन जो कि मैं आपके लिए लेकर के आया था, यूएनओ से रिलेटेड था और खास करके UTTARAKHAND JUDICARY से रिलेटेड था। दोस्तों इस प्रकार के वीडियो और अपडेट को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल ही ना भूलें। दोस्तों अगर आपके लिए ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताएं कि हाँ आपके लिए ये किस प्रकार से हेल्पफुल हो रहा है। अगर हेल्पफुल हो रहा है तो जिस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए आप दोस्तों हमको कमेंट करके बताइए, मैं लॉ से रिलेटेड, आपके जीएस से रिलेटेड उस टॉपिक पे वीडियो जरूर लेके आऊँगा। दोस्तों इस वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.